Hello everyone, hope you all are doing well. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आइकन दबाइए ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज से हमको 3rd unit चालू करना है, जिसमें हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो रहने वाला है बेसिक ट्रांसफॉर्मेशंस का। तो अब हमने जो शेप्स बनाए थे उन शेप्स को अगर हमको मूव करना है, उसको रोटेट करना है, उसका हमको साइज़ छोटा बड़ा करना है, तो वो तीन चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं, जिसमें से पहला रहने वाला है हमारा Translation. Translation का मतलब एक जगह से हम उसको दूसरी जगह पे मूव करेंगे विदाउट चेंजिंग इट्स फॉर्म या फिर शेप। दूसरा हमारे पास रहने वाला है Rotation, मतलब उस ऑब्जेक्ट को हम लोग क्लॉकवाइज काउंटर क्लॉकवाइज ऐसे उसको घुमाएंगे, ठीक है। और तीसरा रहने वाला है हमारे पास Scaling. Scaling के अंदर में हम उसको छोटा बड़ा करेंगे, हम उसको इवनली छोटा बड़ा कर सकते हैं, हम उसको डिफॉर्म करके भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, मतलब सिर्फ एक्स एक्सिस को मैं बड़ा कर सकता हूँ, वाई एक्सिस को जैसे का वैसा रहने दे सकता हूँ, ठीक है। तो पहला चालू करते हैं हमारा जो है Translation. तो Translation क्या होता है कि हम एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करते हैं। तो इसीलिए हमारे पास में अगर सपोज कीजिए कोई पॉइंट एक्स है तो उसमें मैं ट्रांसफॉर्मेशन लगाऊंगा टी एक्स एक्सिस पे और वो मेरा नया पॉइंट बन जाएगा एक्स डैश। वैसे ही वाई मेरे पास में जो इनिशियल पॉइंट है उसमें मैं कुछ तो भी टी वाई जोड़ूंगा ट्रांसफॉर्मेशन और वो बन जाएगा मेरा वाई डैश। जैसे अगर मेरा एक्स है वन तो उसमें मैंने जोड़ दिया टू तो मेरा एक्स बन गया थ्री। वैसे ही मेरे पास में वाई है अगर वन, उसमें मैंने टू जोड़ दिया, ये बन गया वाई मेरा थ्री, मतलब अभी थ्री थ्री पे आ जाएगा मेरा एक्स और वाई। तो इसको हम, ये जो टी एक्स और टी वाई है इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसलेशनल वेक्टर या फिर शिफ्ट वेक्टर। अब ये जो इक्वेशन है हम इसको एक मैट्रिक्स फॉर्मेट में भी दिखा सकते हैं। मैट्रिक्स फॉर्मेट में हम लोग एक पॉइंट है हमारे पास में, एक पॉइंट डैश मतलब नया वाला पॉइंट, और ये हमारा ट्रांसफॉर्मेशन। तो हमारे पास में पॉइंट है एक्स वन एक्स टू, इसमें हम ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे टी एक्स टी वाई, तो हमारा नया पॉइंट बन जाएगा X one dash X two dash. तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि मेरे पास जो पॉइंट है उसको मैंने Translation लगाया तो मेरा पी डैश बन गया। तो ये जैसे मेरा एक्स पॉइंट था, मैंने उस पर ये Translation लगाया तो मेरा ये बन गया पी डैश नया। तो इसीलिए मेरा पी प्लस ये जो टी लगाया मैंने तो मेरा बन गया पी डैश, ठीक है। वैसे ये एग्जाम्पल में दिया हुआ है कि ये मेरा एक पॉलीगॉन है, यहाँ पे इस पॉलीगॉन को मैंने शिफ्ट किया है माइनस फाइव पॉइंट फाइव जीरो और थ्री पॉइंट सेवन फाइव पे। अब माइनस फाइव पॉइंट फाइव जीरो मतलब एक्स एक्सिस पे वो माइनस फाइव पॉइंट फाइव जीरो हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हमको दिख रहा है कि ये है नाइन के ऊपर में स्टार्ट हो रहा है, तो nine minus five point five zero हो जाएगा, तो ये रहेगा फोर पॉइंट फाइव। तो इसीलिए अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे तो ये हो गया मेरा फोर पॉइंट फाइव के आसपास से चालू हो रहा है अभी। और सेम मेरा जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस पे थ्री पॉइंट सेवन फाइव प्लस हुआ है, तो जो वाई एक्सिस है यहाँ पे कुछ टू के अराउंड पे था, तो यहाँ पे अभी थ्री पॉइंट सेवन फाइव ऐड होने के बाद में फाइव पॉइंट कुछ तो भी हो गया है वो।
ठीक है, तो ये हमने सिंपली Translation किया है, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हैं एक्स और वाई एक्सिस पे, इसको बोलते हैं Translation. नेक्स्ट है हमारे पास में जिसको बोलते हैं हम लोग Rotation. अब Rotation जब करते हैं तब सपोज कीजिए ये मेरा ऑब्जेक्ट है, तो मैं उसको एक पॉइंट कंसिडर करता हूँ, रोटेशन पॉइंट जिसको हम बोलते हैं, और उस रोटेशन पॉइंट से हम एक एंगल लेते हैं थीटा, कि मुझे कितना रोटेट करना है, कितने डिग्री से रोटेट करना है। तो ये एक्स आर और why are जो है ये हो गया मेरा रोटेशन पॉइंट, और कितना मुझे रोटेट करना है वो हो गई मेरी डिग्री। ठीक है, या फिर जिसको मैं रोटेशन एंगल बोलता हूँ या फिर जिसको मैं थीटा बोलता हूँ सिंपली। अब यही चीज़ हमारी यहाँ पे तो एक रैंडम पॉइंट पे हुई थी, रोटेशन पॉइंट पे, मैं उसको कोऑर्डिनेट पे भी कर सकता हूँ। तो एक्स ज़ीरो वाई ज़ीरो से लेके भी मैं देख सकता हूँ कि मेरा, कि मेरा अगर ये पॉइंट था एक्स वाई, तो उसको मैं एंगल लगाऊंगा कोई तो भी थीटा, और उसके ऊपर मेरा नया बनेगा एक्स डैश वाई डैश। और ये जो मेरा डिस्टेंस रहेगा, जो फर्स्ट पॉइंट जो है मेरा यानी एक्स वाई, उसके थ्रू जो मेरा रेडियस बनेगा, ठीक है, तो ये रेडियस ड्रॉ करने के बाद में जो भी मेरा एंगल बनता है मेरे एक्स ज़ीरो के कंपैरिजन में, वो होता है मेरा फाई। तो यानी पहला डिग-, पहला जो एंगल हो गया मेरा वो फाई हो गया पहले पॉइंट के लिए, और वैसे ही मुझे कितना मूव करना है तो वो हो गया मेरा थीटा। तो इसके ऊपर से मैं एक इक्वेशन भी बना सकता हूँ कि एक्स डैश जो मेरा नया पॉइंट है equals to R cos phi plus theta, और इसको अगर मैं एक्सपांड करता हूँ तो R cos phi cos theta minus R sine phi sine theta. वैसे ही वाई डैश के लिए R sine phi plus theta, अगर मैं इसको एक्सपांड करता हूँ तो मेरा बनता है ये इक्वेशन। तो ये बन गया मेरा एक्स डैश और वाई डैश का इक्वेशन। तो एक्स डैश वाई डैश का बन गया। अभी एक्स और वाई का भी इक्वेशन देख लेते हैं। एक्स और वाई का सिंपल पोलर कोऑर्डिनेट्स रहते हैं, x equals to R cos phi, y equals to R sine phi. तो अब आर कॉस फाई जो है उसकी वैल्यू एक्स है, तो यहाँ पे आर कॉस फाई है, यहाँ पे आर कॉस फाई है, तो मैं यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ है वो मैं इक्वेशन 5.4 में डाल दूंगा, तो मुझे मिलते हैं एक्स डैश और वाई डैश के नए वैल्यूज़। अगर मैं इसको मैट्रिक्स फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करूँ, फिर से सिंपली मैं कर सकता हूँ कि मेरा जो पॉइंट है उसमें अगर मैं रोटेशन लगा दूँ तो मेरा नया पॉइंट बन जाएगा, जहाँ पे मेरा ये जो आर है रोटेशन मैट्रिक्स वो रहेगा cos theta minus sine theta, sine theta cos theta. अब कॉलम में ना करते हुए अगर मैं रो वेक्टर्स में जाता हूँ तो रो वेक्टर्स में भी मैं सिंपली ये जो आर इंटू पी है इसको मैं ट्रांसपोज लगा दूंगा। तो आर इंटू पी ट्रांसपोज अगर मैंने लगा दिया तो पी डैश ट्रांसपोज मिलेगा। अब इसको मैं अगर ट्रांसपोज है इसको मैं अगर अंदर लेता हूँ तो P transpose into R transpose बन जाता है। अब हमने एक इक्वेशन तो बना लिया था जो हमारा ओरिजिन से होता था। अगर मेरा पॉइंट ओरिजिन से दूर है तो मुझे सिंपली क्या करना पड़ेगा कि वो जो पॉइंट का डिस्टेंस है, यानी ये जो मेरा आर है, एक्स are और why are रहने वाला था, तो बस ये डिफरेंस मुझे जोड़ देना है पुराने इक्वेशन में। तो जैसे एक्स डैश है तो X R plus X cos theta था तो एक्स कॉस की जगह मैंने एक्स माइनस एक्स आर कर दिया। वैसे ही वाई साइन थीटा था तो वाई की जगह वाई माइनस वाई आर कर दिया। वैसे ही सेम यहाँ पे एक्स साइन थीटा था ऊपर में तो उसको एक्स माइनस एक्स आर कर लिया, वाई कॉस थीटा था तो वाई माइनस वाई आर कर लिया, और उसके साथ में जो डिस्टेंस था उसको मैंने ज्वाइन कर लिया। सिंपली इतना डिफरेंस हुआ है हमारे इक्वेशन में। तो ये होता है हमारा रोटेशन। अब आखिरी में एक चीज़ बची है हमारे पास में जिसको हम बोलते हैं स्केलिंग। स्केलिंग मतलब हम उसको छोटा बड़ा करते हैं। तो हमको एक्स एक्सिस पे कितना स्केलिंग लगाना है वो मल्टीप्लाई करना है, जैसे इंटू टू करना है, इंटू थ्री करना है, ठीक है। वैसे ही वाई पे भी मुझे देखना है कि कितना स्केलिंग फैक्टर लगाना है। तो एस एक्स मतलब एक्स का स्केलिंग फैक्टर, एस वाई मतलब वाई का स्केलिंग फैक्टर। और जब मैं एस वाई को यानी स्केलिंग फैक्टर को वाई के साथ ज्वाइन करूंगा तो मेरा वाई डैश मिलेगा, स्केलिंग फैक्टर को एक्स के साथ ज्वाइन करूंगा तो मेरा एक्स डैश मिलेगा। इसी को मैट्रिक्स फॉर्मेट में लिखते हैं तो एक्स डैश वाई डैश जो नए वाले पॉइंट्स है कैसे बनेंगे, पुराने पॉइंट्स जो थे एक्स वाई उसके साथ में मुझे स्केलिंग फैक्टर लगाना है एस एक्स और एस वाई का। इसको सिंपल फॉर्मेट में ऐसे भी लिख सकता हूँ कि ये जो पॉइंट है मेरा पी डैश इक्वल्स टू ये scaling factor S into point P. अब दो टाइप से मैंने बताया था स्केलिंग हो सकता है, एक हो सकता है हमारे पास में यूनिफॉर्म स्केलिंग और दूसरा हो सकता है हमारे पास में डिफरेंशियल स्केलिंग। यूनिफॉर्म स्केलिंग में एक्स और वाई जो दोनों हैं दोनों सेम क्वांटिटी से बढ़ते हैं, और जब डिफरेंशियल स्केलिंग की बात आती है तो एक्स और वाई दोनों इंडिविजुअली अलग अलग बढ़ते हैं। जैसे कि ये एग्जाम्पल में, ये एग्जाम्पल में क्या हुआ है कि मेरा जो एस वाई है मतलब वाई एक्सिस जो है वो मेरा सिंपली ये जो डिस्टेंस है वो उतना का उतना ही है, मतलब एस वाई स्केलिंग फैक्टर जो है वो वन ही है, लेकिन एस एक्स जो है इक्वल्स टू टू है, मतलब ये जो एक्स था ये इंटू टू हो जाएगा, मतलब दो इंटू टू बढ़ गया वो। तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि एक्स एक्सिस बढ़ गया लेकिन वाई जैसा का वैसा है। तो ये होता है हमारा डिफरेंशियल स्केलिंग। अब अगर मैं बात करता हूँ स्केलिंग की, तो क्या होता है कि स्केलिंग जैसे जैसे मैं कम करते जाता हूँ, मतलब ये अगर मेरा ओरिजिनल ऑब्जेक्ट है, अगर मैं छोटा करते जाता हूँ साइज तो मेरा कोऑर्डिनेट्स के पास में आता जाता है, और जैसे ही मैं बड़ा करते जाता हूँ वैसे वो कोऑर्डिनेट्स के दूर जाते जाता है, ठीक है। तो ये ना हो, इस चीज़ के लिए हम एक चीज़, हम एक कंसेप्ट ला सकते हैं फिक्स्ड पॉइंट का। अब वो जो फिक्स पॉइंट है वो क्या करेगा कि वो जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है उसको फिक्स्ड रखेगा वो फिक्स्ड पॉइंट पे, और फिर हर बार जब भी मैं कैलकुलेट करूंगा तो ये जो फिक्स्ड पॉइंट रहने वाला है जिसको मैं डिनोट करूंगा एक्स एफ या फिर वाई एफ से, वो उसी पॉइंट पे रहेगा हमेशा। तो कितना भी मैं उसको छोटा कर लूँ या बड़ा कर लूँ वो उसी पॉइंट पे वापस आके वहीं पे स्केल हो जाएगा। तो उसके लिए हमारी इक्वेशन कैसी बनेगी कि एक्स डैश कैसे मूव होगा मेरा, जो मेरा फिक्स्ड पॉइंट है प्लस मेरा जो डिफरेंस है इंटू एस एक्स। वैसे ही वाई डैश के लिए Y F fixed point plus difference जो है दोनों के बीच का इंटू स्केलिंग फैक्टर।
अब इसमें से अगर मैं मल्टीप्लिकेटिव टर्म्स को अलग कर लूँ तो फिर क्या हो जाएगा मेरा, सिंपली मैंने X F plus X into S X minus X F into S X कर लिया, और इसमें से मैंने क्या कर लिया, एक्स इंटू एस एक्स जो मेरा स्केलिंग फैक्टर था वो अलग निकाल लिया, प्लस मैंने यहाँ पे जो मेरा फिक्स पॉइंट था उसको मैंने अलग निकाल लिया, तो X F into one minus S X, Y F into one minus S Y, ये जो दो रहेंगे मेरे हमेशा ये कॉन्स्टेंट्स रहेंगे। तो इस तरीके से हम लोग स्केलिंग भी कर सकते हैं। तो आज हमने देखा हमारे पास में तीन अल-, अलग-अलग टाइप के ट्रांसफॉर्मेशंस थे, एक था हमारे पास में स्केलिंग, एक था Rotation और एक था Translation. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। आपके कुछ भी डाउट्स है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। Thank you so much, take care, bye bye.